आज शिवरात्री का भी सुब मोहर्त है और साथ साथ सिंथी समाज का पवित्र चालिसा भी प्रारंब हुआ है उसका मोहर्त भी प्रारंब हुआ है और हम सब का इस सभाग्य है कि पोज्य जोलेलाज जी की इस भव्य मंदिर को एक बार फिर से नकेवन अस्थापना का कारियाद पुरा हुआ है बलकि उनकी पवित्र पावन मूर्ती की अस्थापना का कारिक्रम भी आ जहां पे संपन्न हुआ है मैं इसके लिए आप सब को हिर कैसे बढाई देता हूँ बोज्य जोलेलाज जी का अस्तरी बाद आप सब पर सदियू बनी रहे या उनके सिचर्णों में प्रार्थना भी करता हूँ वायो बेनों मैं आप सब को हिर्दे से धन्यवाद देता हूँ कि गोरकपुर के विकास के लिए समाज ने या गोरकपुर के नागरिकों ने कभी भी नहीं आने दी और प्रेड़ाम रहा कि ये मार्ग जो हमेंसा जाम में फंसा रहता था फोर लेन का अच्छा मार्ग बन गया है और जो भी अब इस मार्ग से आता है अच्छा हो प्रवाई तोगर के जाता है कि तेके अच्छा विकास करता देता है अब यहां के सडकों पे चमचमाती वी लाइट और चोड़ी सडके इस बात को प्रमाण देती है कि हाँ अब किवल दिल्ली और मुंबई की चर्चा नहीं होगी विकास के मामले में हमारे गोरगपुर की भी चर्चा होगी और इसका सुरे आप सब को जाता है एक भी व्यक्ति सिकायट करने नहीं आया और सभी लोगों ने सहस्ता के साथ विकास के सकारे को अपने आने वाली पेड़ी को जुन बनाने के लिए उन्होंने योगदान दिया और पेड़ाम रहा कि इतनी अच्छी खासी सड़क यहां के अंदर बन गई और वहां पर ती जोले लाज समदाय यानि सिंदी समाज का इसले भी धन्यवाद है कि सड़क चोड़ी करण के कारे में वो जे जोले लाज जी जो हम सब की आस्ता की प्रतीक है जो अरुण देटा के उतार माने जाते हैं जिन्होंने अपने उस समय के चमतकारों से आकरांताओं के छक्के छुड़वाए थे उनका पवित्र मंदिर भी सड़क चोड़ी करण की मार्ग में आ रहा था लेकिन समाज ने कहा कि विकास के साथ साथ आस्ता के लिए भी हमें जगए मिल जाया तो अच्छा है और हम भी चाते हैं विकास होना चाहिए एक सकारत्मक सोच और मैं मानताओं इसकी पेड़ा पूज्य ज्χुलेलाल जी की पेड़ा थी एक लंबे समय तक लगभग सत्तर फिचत्तर वर्सों तक पूज्य ज् personalities का मंदिर पुरानी अस्तान पर था अब नए अस्तान पर सत्तर वर्सों के बाद एक नया भव्य मंदिर बना है और पहले की तुल्णा में और अच्छा भव्य सुरूप दे करके काफी स्पेसियस जमीन दे करके उसको बनाने का प्रियास हुआ है सच मुझ एक प्रियास यहां एक प्रिया का हिस्सा है लेकिन हम उस विकास की सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और विकास की सकारात्मक सोच का पेड़ाम यहां के सिंदी समाज के लोगों ने यहां पर दिया है जो आज हम सब के सामने इस भग्य मंतिर के रूप में आगे वढ़ रहा है वायो बेनो, सिंदी समाज एक प्रगतिसील समाज है 1947 में विभाजन की तरास्ती को जहिलते वे हुनोंने न केवल अपने पूरवजों और आज़ता को संग्रक्सित रखा बलकि विकास की प्रक्रिया के साथ जुड़ करके पसीना वहा करके, परिश्रम करके आज देश के विकास में भी एक महती भूमिका का निरुवान कर रहे हैं बहुत बड़ी भूमिका का निरुवान कर रहे हैं